हेलो दोस्तों, welcome to MathisEasy. आज की वीडियो में हम सीखेंगे यदि किसी विद्यालय के 50 विद्यार्थियों का भार निम्न है तो इनके भार का माध्य बताइए। तो दोस्तों, माध्य आप निकालना आप जानते ही हैं कि सबका योग कर लीजिए, फिर जितनी संख्या है उससे भाग कर दीजिए। ठीक है, तो आइए अगर इस तरीके के आंकड़े दिए हों तो कैसे निकालते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान होता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक टेबल बनाएंगे। टेबल क्या होगा कि एक में लिखेंगे विद्यार्थी, एक में लिखेंगे भार और एक में उन दोनों का गुणनफल। ठीक है, गुणनफल क्या क्यों जरूरत होगी हमें, एक विद्यार्थी का अगर भार मालूम है तो उससे ज़्यादा विद्यार्थी हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है 8 विद्यार्थी हैं, एक का भार 45 है, तो 8 विद्यार्थी का कितना हो जाएगा, तो आइए यहाँ पे लिखते हैं। तो 8 है, एक 45 है इनका भार, तो 8 विद्यार्थी का कितना हो जाएगा, गुणा कर लीजिए यहाँ पे, तो आठ पचे चालीस, आठ चौको बत्तीस, चार छत्तीस हो गया। ठीक है, अब इसी तरीके से अगर 12 विद्यार्थी हैं तो 12 विद्यार्थी का इनका भार कितना है, 35 है, तो 12 एक विद्यार्थी का 35 है तो 12 विद्यार्थी कितना हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ और बारह तिहाई छत्तीस और छः बयालीस, चार सौ बीस के जी हो गया। ठीक है, अब क्या करना है, अब दिया हुआ है 7 विद्यार्थी, 7 विद्यार्थी का कितना है भार, 40 है, 40 का औसत से है। ठीक है, यानी कि एक का 40 है तो 7 का कितना हो जाएगा, तो 280 हो जाएगा। अब देखिए, अब दिया हुआ है 18, अब 18 विद्यार्थी हैं, एक का 55 है, तो 18 का कितना हो जाएगा, तो अठारह पचे नब्बे और फिर अठारह पचे नब्बे और निन्यानवे हो गया, 99। ठीक है, अब बचा एक कॉलम में 5 विद्यार्थी हैं, इनका औसत भार कितना है, 50 केजी है, तो 5 का कितना हो जाएगा, 250 हो जाएगा। अब क्या करना होता है, अब देखिए विद्यार्थियों की संख्या कितनी हो गई, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में पहले ही दे रखा है कि 50 विद्यार्थी हैं। ठीक है, अब इनको ऐसे आप जोड़ के भी निकाल सकते हैं। देखिए 8 और 12 20 हो गया, 20 7 27 हो गया और 18 कितना हो जाएगा, 45 और 5 50। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, जब हम ऐसे आंकड़े दिए होते हैं तो इसको समेशन लिखते हैं, समेशन एफ बराबर 50। ठीक है, अब क्या करेंगे हम कि जो भार दिया हुआ है, ठीक है, भार को हमें नहीं लिखना है, हमें बस इसकी जरूरत है जो ये भार और विद्यार्थियों की संख्या का गुणनफल है एफ इंटू एक्स, ठीक है। तो summation of F into X, अब ये बराबर निकालना है हमें, तो बराबर कितना हो जाएगा, अब इसको जोड़ लीजिए तो यहाँ पे जीरो हो गया, फिर छः दो आठ, आठ आठ सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, पाँच तीस को जीरो हो गया, तीन हासिल हो गया, फिर तीन तीन छः चार दस दो बारह, बारह नौ इक्कीस दो तेईस, तो ये हो गया तेईस सौ हो गया। अब देखिए जो माध्य पूछ रहा है इनका, देखिए यहाँ पूछ रहा है इनके भार का माध्य, तो हमें दो आंकड़ा मिल गया, विद्यार्थियों की संख्या टोटल मिल गई और टोटल भार मिल गया। देखिए टोटल विद्यार्थियों की संख्या, टोटल भार मिल गया। तो माध्य के लिए क्या होता है कि माध्य एक्स बार लिखते हैं, ठीक है, बराबर इसको हम summation F X upon summation F, या आप ये जान लीजिए कि माध्य बराबर क्या होता है, कुल योग बटे संख्या, ठीक है। यानी हमें भार का माध्य निकालना है तो कुल भार निकाल लेंगे, और कितने विद्यार्थियों का निकालना है तो उनकी संख्या से भाग दे देंगे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, अब देखिए कितना है कुल भार, कितना है एफ एक्स तेईस सौ है, तो यहाँ पे लिखेंगे तेईस सौ बटे अब विद्यार्थियों की संख्या सिग्मा एफ है, देखिए सिग्मा एफ विद्यार्थियों की संख्या, तो ये कितना है पचास है, पचास से भाग कर दीजिए इसमें, ठीक है, पचास से भाग करेंगे, ये जीरो से जीरो कट गया। अब क्या होगा, पाँच से भाग करिए इसमें, तो पाँच चौको बीस और पाँच छक्के तीस, तो इस तरीके से जो माध्य आएगा हमारा फोर्टी सिक्स यानी कि छियालीस आएगा। तो दोस्तों अगर इस तरीके का क्वेश्चन आपको मिलता है जिसमें कोई भी आंकड़ा दिया हो, भार का हो या कुछ का भी हो, उसमें दो आंकड़े दिए रहेंगे, इस तरीके से कॉलम बना होता है, तो आपको, आपको ऐसे तीन कॉलम बनाने होंगे, ठीक है, और एक में दोनों का गुणनफल लिखना है, उनका सम करना है और पहले वाले कॉलम का सम करके उससे भाग दे देना है। तो आप बहुत ही आसान तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.